Good morning students. I am Pradeep Singh Yadav and today we will discuss about noise power of PCM. ये जो हमारा noise power of PCM topic है, इसको हम क्यों स्टडी कर रहे हैं, सबसे पहले हमें ये देखना होगा। तो जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि जब हम कोई कम्युनिकेशन करते हैं तो कम्युनिकेशन हमेशा ट्रांसमीटर और रिसीवर के बीच में होता है, जिसमें जो भी सिग्नल है वो एक चैनल के थ्रू पास होता है। वो चैनल हमारा कुछ भी हो सकता है, चाहे वो चैनल हमारा वायर्ड केबल हो सकता है या वो चैनल हमारा वायरलेस मीडियम भी हो सकता है, ठीक। तो जब कोई भी सिग्नल ट्रांसमिट किया जाता है ट्रांसमीटर से रिसीवर में, तो वो एक चैनल के थ्रू पास होता है। जब सिग्नल चैनल के थ्रू जाता है तब चैनल में काफ़ी सारे डिस्टॉर्शन होते हैं, काफ़ी सारे अदर सिग्नल्स होते हैं जो हमारे मैसेज सिग्नल को इफ़ेक्ट करते हैं, ठीक है। तो जो भी अदर सिग्नल, जो भी डिस्टर्बेंस हमारे मैसेज सिग्नल को इफ़ेक्ट करता है उसे हम नॉइज़ कहते हैं, ठीक है। तो ये जो आज का हमारा टॉपिक है कैलकुलेशन ऑफ NOISE POWER, ये हमें पढ़ने की ज़रूरत क्यों पड़ रही है, सबसे पहले हम ये देखते हैं। देखिए, जब भी हम कम्युनिकेशन करते हैं तो ट्रांसमीटर और रिसीवर के बीच में जब भी हम कम्युनिकेशन करते हैं तो कम्युनिकेशन हमारा कितना अच्छा है, कितना सुपीरियर है, ये चेक करने के लिए हम कुछ पैरामीटर्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। उन पैरामीटर्स में से एक पैरामीटर होता है S N R. What is S N R? S N R stands for signal to noise ratio, ठीक है। S N R stands for signal to noise ratio. तो जब हम लोग एस एन आर की बात करते हैं तो यहाँ पे S stands for signal power, N stands for noise power. बात समझ में आई? तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम एस एन आर कैलकुलेट करेंगे, signal power upon noise power calculate करेंगे, तो ये तो मैथमेटिकली आपको समझ में आ रहा होगा कि अगर सिग्नल पावर की वैल्यू ज़्यादा होगी दैट मीन्स न्यूमरेटर पार्ट ज़्यादा होगा, ठीक। तो अगर न्यूमरेटर पार्ट ज़्यादा होगा that means S N S N R की वैल्यू ज़्यादा होगी। बात समझ में आई? अगर नॉइज़ कम होगी तो इसका मतलब हुआ एस एन आर की वैल्यू ज़्यादा हो रही है, ठीक। तो इसका मतलब ये हुआ कि कभी भी अगर जो हमारा एस एन आर पैरामीटर है, signal to noise ratio parameter, या इसको हम लोग फिगर ऑफ मेरिट भी कहते हैं, जैसा आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक। तो कभी भी अगर फिगर ऑफ मेरिट की वैल्यू ज़्यादा है, इसका मतलब हमारे कम्युनिकेशन में नॉइज़ बहुत ही कम इंट्रोड्यूस हुई है। बात समझ में आई? तो भी जो भी हमारे कम्युनिकेशन है उसके इफेक्टिवनेस चेक करने के लिए हम लोग इस पैरामीटर का यूज़ करते हैं, ठीक। तो यहाँ पे S stands for noise power, N stands for S stand for signal power, N stands for noise power, ठीक है। तो इसके लिए हम सबसे पहले इस ये वाला जो डेरिवेशन है इसमें हम सबसे पहले कैलकुलेट कर लेते हैं NOISE POWER, देन इसके बाद हम एक डेरिवेशन और देखेंगे जिसमें हम लोग सिग्नल पावर कैलकुलेट करेंगे, ठीक। और सिग्नल पावर और NOISE POWER को जब हम आपस में डिवाइड करेंगे then we will get signal to noise ratio और फिगर ऑफ मेरिट।
ठीक, तो आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। ठीक है, तो जो भी हमारा NOISE POWER होता है उसको कैपिटल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है, जो भी हमारा सिग्नल पावर होता है वो हमेशा कैपिटल एस से रिप्रेजेंट किया जाता है। हमेशा ध्यान रखिएगा, कभी भी पावर को जब हम डेसिबल में रिप्रेजेंट करते हैं तो कभी पावर को डेसिबल में रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग टेन लॉग लेते हैं, याद रखिएगा। और वैसे ही अगर हम वोल्टेज को या करंट को अगर हम लोग डेसिबल में रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं तो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए, कन्वर्ट करने के लिए हम लोग ट्वेंटी लॉग लेते हैं। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जब आप लोग न्यूमेरिकल्स आगे देखेंगे तब आप लोगों को काम में आएगा। ठीक है, यहाँ तक अभी हम सिर्फ फोकस कर रहे हैं calculation of noise power that is capital N की। ठीक है, अब बात आती है कि ये जो हमारा नॉइस है वो हमारे सिग्नल में आ कहाँ से रहा है। जब भी हम लोग कोई सिग्नल को, कोई भी PCM सिग्नल को जनरेट करते हैं तो उसमें ये नॉइस सिग्नल आता कहाँ से है। ठीक, तो अगर आप लोगों ने प्रीवियस लेक्चर देखा होगा तो मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी हम लोग PCM करते हैं, PCM क्यों करते हैं? ताकि किसी भी एनालॉग सिग्नल को डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सके। ठीक है, तो जब भी किसी भी एनालॉग सिग्नल को जब डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो हमें तीन प्रोसेस से होकर अपने सिग्नल को पास करना होता है। First process is known as sampler, second one is known as quantizer and the third one is known as encoder. ठीक है, तो इसमें जो सेकंड वाला प्रोसेस है वो है हमारा क्वांटाइजर। मैंने बताया था आप लोगों को, जब हम लोग क्वांटाइजेशन करते हैं, क्वांटाइजेशन को हम लोग दूसरे टर्म्स में अप्रॉक्सीमेशन भी समझ सकते हैं। ठीक है, तो जब हम लोग अप्रॉक्सीमेशन करते हैं या क्वांटाइजेशन करते हैं तो उस समय क्या होता है कि जो भी हमारे सिग्नल का जो एम्पलीट्यूड होता है हम उसको कुछ एक फिक्स लेवल से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, मतलब अगर हमारा 1.2 वोल्ट हुआ तो हम उसको 1 से रिप्रेजेंट करेंगे, 1.6 हुआ तब भी हम उसको 1 से रिप्रेजेंट करेंगे। इस टाइप का मैंने आप लोगों को बताया था। दैट मीन्स जो भी कुछ फ्रैक्शनल वैल्यूज होती हैं उसको हम लोग कुछ एक फिक्स्ड इंटरवल से, फिक्स्ड लेवल से रिप्लेस कर देते हैं। बात समझ में आई? तो क्योंकि हम अपने एग्जैक्ट डेटा को किसी अप्रॉक्सीमेट डेटा के साथ कन्वर्ट कर रहे हैं, दैट मीन्स आप लोगों को यहीं से समझ में आ रहा होगा कि हम अपने डेटा में नॉइस मर्ज कर रहे हैं, हम अपने हमारे डेटा में एरर इंट्रोड्यूस हो रहा है। ठीक है, लेकिन ये हम लोग ये इंटेंशनली ये, ये डेटा हम लोग इंटेंशनली ये एरर हम लोग अपने डेटा में इंक्लूड कर रहे हैं। क्यों? ताकि हम अपने सिग्नल को ईजिली डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट कर सकें। बात समझ में आई? तो जो भी हमारे PCM में नॉइस जनरेट होने का कारण वही क्वांटाइजर है। बात समझ में आई आप लोगों के यहाँ पे? तो जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे मेंशन कर दिया है कि जो भी हमारे सैम्पलर क्वांटाइजर क्वांटाइजेशन और एनकोडिंग से होके हमारा सिग्नल कोई भी एनालॉग सिग्नल डिजिटल में कन्वर्ट होता है, तो ये जो हमारा क्वांटाइजेशन प्रोसेस होता है इसी क्वांटाइजेशन प्रोसेस में हम लोग अप्रॉक्सीमेट करते हैं, अप्रॉक्सीमेशन करते हैं, और because of this approximation some noise signal generates या some error signal generates in the signal. ठीक है, कुछ हमारे एरर सिग्नल जनरेट हो जाते हैं। बात यहाँ तक समझ में आई? तो अगर आप लोगों को पता होगा तो मैंने बताया था कि जो भी हमारा जो भी हमारा एरर सिग्नल होता है या जो भी हमारा अप्रॉक्सीमेशन होता है उसमें हमारा जो भी अप्रॉक्सीमेशन होता है वो माइनस डेल बाई टू से प्लस डेल बाई टू के बीच में वेरी करता है। यहाँ पे डेल क्या है? यहाँ पे डेल हमारा स्टेप साइज है, स्टेयर की हाइट है हमारी डेल। ठीक है, आप लोगों को पता होगा। तो जो हमारे स्टेप साइज़ है उसके हाफ नेगेटिव हाफ से लेकर पॉजिटिव हाफ के बीच में हमारा जो भी एरर है वो वेरी करता है। बात यहाँ तक समझ में आई आप लोगों को? ठीक है, तो इसी को अगर मुझे स्टडी करना है, इसी को अगर मुझे स्टडी करना है तो इसको स्टडी करने के लिए, इसी को जब हमें स्टडी करना है तो इसको स्टडी करने के लिए हमें एक मैथमेटिकल टूल की ज़रूरत पड़ेगी। बात समझ में आई? कौन सा मैथमेटिकल टूल है वो? वो मैथमेटिकल टूल है हमारा प्रोबेबिलिटी। ठीक, अच्छा, हम यहाँ पे प्रोबेबिलिटी का यूज़ क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि जो भी नॉइज सिग्नल होता है वो एक रैंडम सिग्नल होता है, और किसी भी रैंडम सिग्नल को हम लोग use by using Fourier series या बाय यूजिंग फोरियर ट्रांसफॉर्म हम उसको यूज़ नहीं कर सकते, हम उसको स्टडी नहीं कर सकते। ठीक है, तो किसी भी रैंडम सिग्नल या नॉइज को स्टडी करने के लिए हम हमेशा प्रोबेबिलिटी का यूज़ करते हैं। बात यहाँ तक समझ में आई? तो क्योंकि हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जो भी हमारा जो भी नॉइज सिग्नल है या जो भी हमारा क्वांटाइजेशन एरर है वो माइनस डेल बाई टू से प्लस डेल बाई टू तक के बीच में वेरी हो रहा है, तो इसको जब हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं तो इसको रिप्रेजेंट करने के लिए हमें एक स्पेक्ट्रम बनाना पड़ता है। इस स्पेक्ट्रम को कहा जाता है प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन या प्रोबेबिलिटी डेंसिटी कर्व। ठीक, उसको मैंने कुछ इस टाइप से रिप्रेजेंट किया। यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे मैंने रिप्रेजेंट कर दिया है कि ये माइनस डेल बाई टू से प्लस डेल बाई टू के बीच में वेरी करता है। ठीक, अब इसी से हम इसकी हाइट मेजर कर लेंगे, क्योंकि जब मैं पॉजिटिव यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिफरेंस देखूंगा तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिफरेंस कितना आया, यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिफरेंस आया डेल, क्योंकि plus del by two minus of minus del by two, तो जब मैं दोनों को ऐड करूंगा तो मुझे यहाँ पे डेल मिलेगा। क्लियर बात? तो और आप लोगों को पता होगा कि जब भी हम लोग इम्पल्स सिग्नल की हाइट और उसकी विड्थ के बीच में मल्टीप्लिकेशन करते हैं तब वो यूनिटी मिलना चाहिए, तभी हम उसको डायरेक्ट डेल्टा फंक्शन कहते हैं। बात यहाँ तक समझ में आई? तो क्योंकि यहाँ इसकी विड्थ हमारी डेल हो जाएगी तो डेफिनेटली इसकी हाइट को मुझे वन बाई डेल कंसिडर करना पड़ेगा, तभी वन बाई डेल और डेल आपस में मिलके वन यूनिटी डेल्टा फंक्शन या डायरेक्ट फंक्शन प्रोड्यूस कर पाएगा। बात समझ में आई? तो इसीलिए क्योंकि इसकी विड्थ हमारी माइनस डेल बाई टू से प्लस डेल बाई टू के बीच वेरी हो रही है, इसलिए हमें इसकी हाइट को यहाँ पे वन बाई डेल कंसिडर करना हुआ। ठीक है, और ये वन बाई डेल काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है, क्योंकि जब हम लोग इसको न्यूमेरिकली डिराइव करेंगे तब हम इसी वन बाई डेल का यूज़ करेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि आपको पता होगा कि जब भी हम किसी भी सिग्नल को स्टडी करते हैं, कि चाहे वो साइनोसॉइडल हो चाहे वो स्क्वायर सिग्नल हो, तो उसको स्टडी करने के लिए हम उसके एम्पलीट्यूड को कंसिडर करते हैं। अगर मुझे उसका पावर निकालना है तो पावर का चेक करने के लिए हम उसके एम्पलीट्यूड को देखते हैं। ये जो हमारी एक्स एक्सिस है ये तो उसकी रेंज को रिप्रेजेंट करेगी। बात समझ में आई? तो ध्यान रखिएगा कि जब भी मुझे इसको कैलकुलेट करना होगा तो मुझे इसके एम्पलीट्यूड पे ही फोकस करना होगा। ठीक, तो चलिए हम आगे चलते हैं। तो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे मैथमेटिकली, तो इसको मैथमेटिकली कैलकुलेट करने के लिए हम लोग मीन स्क्वायर वैल्यू यहाँ पे इसकी फाइंड आउट करेंगे। इसे नॉर्मलाइज्ड पावर भी कहा जाता है। ठीक है, ये मैथमेटिकल टूल है। जब हम लोग प्रोबेबिलिटी स्टडी करते हैं तो वहाँ पे आप लोगों को ये मीन स्क्वायर वैल्यू का टर्म, मीन स्क्वायर वैल्यू का टर्म देखने मिलेगा या नॉर्मलाइज्ड पावर का टर्म देखने मिलेगा। नॉर्मलाइज्ड पावर क्या होता है, सबसे पहले मैं मैथमेटिकली आप लोगों को बता देता हूँ नॉर्मलाइज्ड पावर क्या होता है। नॉर्मलाइज्ड पावर जब हम लोग पावर को जब हम लोग पावर कैलकुलेट करने के लिए resistance equal to one put up करते हैं, तब उस पावर को हम कहते हैं नॉर्मलाइज्ड पावर, ठीक है। और नॉर्मलाइज्ड पावर की वैल्यू हम हम कैसे कैलकुलेट करते हैं mathematically, minus infinite to infinite x square d x, आप लोगों को याद होगा, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पे हम लोग एरर निकाल रहे हैं तो एक्स को हम लोग ई से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जो भी हमारा मीन स्क्वायर वैल्यू है, मीन स्क्वायर वैल्यू को हमने रिप्रेजेंट किया, नॉर्मलाइज पावर को हमने ऐसे रिप्रेजेंट किया, ठीक है। अब इसको मैथमेटिकली कैसे कैलकुलेट किया जाता है, minus infinite to plus infinite, लेकिन हमें यहाँ पे minus infinite to plus infinite तक जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि हमारा जो एरर सिग्नल है वो तो माइनस डेल बाई टू से प्लस डेल बाई टू के बीच में वेरी कर रहा है, ठीक है। तो मुझे माइनस इनफाइनाइट से लेकर माइनस डेल बाई टू के बीच के पार्ट को तो लेना ही नहीं पड़ेगा, ठीक। तो इसीलिए जब मैं इसको मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करूंगा तो मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करने के लिए मैं सिर्फ लिमिट यहाँ पे माइनस डेल बाई टू से प्लस डेल बाई टू लूंगा। क्लियर है यहाँ तक आप लोगों को, ठीक। अब यहाँ पे ये वन बाई डेल क्यों आया है, क्योंकि जो भी हम लोग NOISE सिग्नल देख रहे हैं, NOISE सिग्नल का जो भी एम्पलीट्यूड है वो यहाँ पे वन बाई डेल है। जैसा मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी हमें उसको स्टडी करना होता है तो हम उसके एम्पलीट्यूड को कंसीडर करते हैं। तो यहाँ पे ये वन बाई डेल हो गया, ई स्क्वायर डी ई हो गया, डेल ई हो गया, ठीक है। तो अब हम इसको मैथमेटिकली सॉल्व करना चाहते हैं, मैथमेटिकली सॉल्व करते हैं, तो मैथमेटिकली हमने सॉल्व किया तो ये ई क्यूब बाई थ्री आ गया और ये वन बाई डेल को एज अ कॉन्स्टेंट मान के हमने ब्रैकेट के इंटीग्रेशन के बाहर कर दिया, ठीक है। अब ई की जगह हम लोग डेल बाई टू और minus del by two put up करेंगे, तो जब हम लोग इसकी जगह पुट अप करेंगे तब हमें कुछ ऐसा फंक्शन देखने मिलेगा। क्लियर है? दोनों को जब हम आपस में ऐड कर देंगे और ऐड करेंगे, जब हम तो ऐड करने के बाद ये डेल डेल आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा क्यूब के साथ, तो मुझे मिलेगा डेल स्क्वायर बाई ट्वेल्व, ठीक है। तो आप लोगों को ये चीज़ हमेशा ध्यान रखनी होगी कि जो भी हमारा PCM सिग्नल में जो भी हमारा क्वांटाइजेशन NOISE POWER होता है उसकी वैल्यू होती है डेल स्क्वायर बाई ट्वेल्व। इतना चीज़ ध्यान रखिएगा। यहाँ पे डेल क्या होता है, यहाँ पे डेल स्टेप साइज होती है, ठीक। और ये स्टेप साइज की वैल्यू कैसे कैलकुलेट की जाएगी, अगर हम लोग पिक टू पिक वैल्यू को अगर हम लोग नंबर ऑफ लेवल से डिवाइड करते हैं तब हम लोग इजीली इस डेल की वैल्यू कैलकुलेट कर पाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो भी हमारा NOISE POWER होता है इन PCM सिग्नल, वो उसको मैथमेटिकली उसकी वैल्यू होती है डेल स्क्वायर बाई ट्वेल्व, ठीक। तो इसके बाद वाले लेक्चर में हम लोग सिग्नल पावर निकाल लेंगे, देन सिग्नल पावर और ये जो हमारा NOISE POWER दोनों को आपस में डिवाइड करके हम लोग एस एन आर या signal to noise ratio of PCM signal generate कर लेंगे, ठीक। Thank you so much. आज के टॉपिक यहाँ पे खत्म करते हैं।